हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so बहुत अच्छे होंगे। मैं प्रिया मल्होत्रा आप सबका स्वागत करती हूँ Dev right way education में। जैसा कि आप लोगों को पता है, अभी दिल्ली कांस्टेबल की वैकेंसी आ चुकी है, तो उसके लिए हमने ऑलरेडी रीजनिंग और कंप्यूटर की क्लासेस जो हैं स्टार्ट कर दी हैं। अभी आज से आप लोगों की जीके की क्लास भी स्टार्ट होने वाली है। तो मैं आज आप लोगों को टीच करने वाली हूँ फिजिक्स, यानी साइंस के जैसे तीन पार्ट आप लोगों को एग्ज़ाम में देखने को मिलते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो मैं आज आप लोगों के लिए स्टार्ट करने वाली हूँ फिजिक्स से। उसके अंदर अराउंड 13 to 14 topic होंगे जो आप लोगों को स्टडी करने हैं, जो आपके वन डे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप लोग दिल्ली कांस्टेबल के लिए पढ़ोगे, बाकी जो भी वन डे एग्ज़ाम होते हैं लाइक एसएससी हो गया, रेलवे एनटीपीसी हो गया, जो भी आपके वन डे एग्ज़ाम हैं उनके अंदर फिजिक्स से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आप लोगों के इन वीडियोस के थ्रू डेफिनेटली कवर हो जाएंगे। एक बार स्टार्ट करते हैं हम। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं रिफ्लेक्शन से। और एक one more thing I would like to add, वो क्या है कि वो स्टूडेंट आप लोगों के अंदर एक दिक्कत क्या रहेगी, ये हिंदी मीडियम से है मैम, ये इंग्लिश मीडियम से है, तो मैं दोनों बाइलिंगुअल लैंग्वेज में जो है इसको लेके चलूँगी। आप बिल्कुल भी, हमारा जो पढ़ाने का तरीका होगा वो दोनों लैंग्वेज में होगा, आपको हिंदी में भी समझाया जाएगा और इंग्लिश में भी समझाया जाएगा, और आपको नोट्स भी दोनों लैंग्वेज के प्रोवाइड होंगे। तो आप लोग बिल्कुल चिंता ना करें उस चीज़ की और अच्छे से समझते चलिए, आपके सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। सो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन को बच्चों हिंदी में बोलते हैं हम परावर्तन। यानी परावर्तन क्या होता है, ये देखिए यहाँ मिरर में देखिए, ये पर्सन जो है खुद को देख पा रहा है, ये इसके सामने मिरर है, हम लोग सब देखते हैं सुबह उठ के। तो ये किसकी वजह से होता है? ये रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट होता है। तो कैसे हम अपने आप को किसी ऑब्जेक्ट के अंदर देख पाते हैं, कैसे हम चीज़ों को देखते हैं, तो वो सारा किसके अंडर आता है? रिफ्लेक्शन के अंदर। अब जैसे इस वाली इमेज के अंदर आप लोग देखिए कि हम चीज़ों को कैसे देख पाते हैं, how do we see things, कैसे देखते हैं। ये देखिए, ये सन है हमारा सबसे एक्स्ट्रा जो सोर्स ऑफ लाइट है, जहाँ से लाइट हमें देखने को मिलती है। आप लोग चिंता ना करें कि मैम ने लाइट नहीं पढ़ाया, ये नहीं पढ़ाया, मैं वन बाय वन आप लोगों के जो भी फिजिक्स के टॉपिक हैं सारे कवर कर दूंगी। सो इसके अंदर न्यूमेरिकल तक आपके कवर किए जाएंगे, तो आप टेंशन ना लें। और प्रीवियस ईयर जो एग्ज़ाम हुए हैं उनके अंदर किस तरीके के क्वेश्चन जो है इन चैप्टर से देखने को मिलते हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ के साथ कवर करती चलूँगी, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें और ट्रस्ट करके एक बार पढ़ के देखिए, किसी भी एक टीचर से आप पढ़िए और इसको अच्छे से मतलब समझने की कोशिश कीजिए ताकि आपके सारे कंसेप्ट जो हैं क्लियर हो जाएं।
यहाँ पे देखिए ये सन है, यहाँ से लाइट आ रही है और ये लाइट किस पे गिर रही है, ये ट्री है, ट्री के ऊपर गिर रही, और यहाँ से हमें एक लाइट मिल रही है रिफ्लेक्ट होके, जो अभी हमने पढ़ने वाले हैं कि रिफ्लेक्शन होता क्या है। वो लाइट जो है रिफ्लेक्ट होकर यानी परावर्तित होकर कहाँ जाती है, हमारी आईज में, तो हमें चीज़ें जो हैं वो दिखाई देती हैं। तो इस तरीके से हम इस चीज़ को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। So let's get started. देखिए क्या होता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। इसको जो हम हिंदी में बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन। क्या होता है, ये एक शाइनी सरफेस है, ठीक है। यहाँ से कोई भी लाइट आई, वो लाइट इससे टकरा के सेम मीडियम में चली जाए। मतलब यहाँ आप लोग मिरर के सामने खड़े हैं, आप लोगों ने देखा लाइट आई, लाइट जो है मिरर के ऊपर लगी और वो रिफ्लेक्ट होके वापस जो है मुड़ के कहाँ आ गई, आपके पास, आपकी आंखों में। तो उस फिनोमेना को हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। अब इसको हिंदी में समझते हैं कि बेसिकली क्या होता है, प्रकाश की किरणों का जो है मुड़ना सेम समान माध्यम में, जिसके अंदर आप हो उसी माध्यम के अंदर प्रकाश की किरणों के मुड़ने को हम क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं। और इंग्लिश में हम इसको क्या कहेंगे, phenomena of bending of light rays in the same medium. ये देखिए ये शाइनिंग सरफेस था। क्या होता है जब आप लोग के घर में मिरर लगा होता है उसकी बैक साइड जो है वो पॉलिश्ड होती है, तो आप लोग को सामने सिर्फ ये शाइनिंग सरफेस दिखता है, यहाँ लाइट आती है, रिफ्लेक्ट होके वापस चली जाती है। देखो इसका एक और एग्जांपल देती हूँ मैं। आप लोग क्या करना, जब लाइट ना हो अंधेरे में खड़े हो जाना मिरर के सामने, क्या आपको कुछ दिखाई देगा? नहीं दिखेगा। उसका मेन रीज़न क्या है, क्योंकि लाइट ही नहीं है। जब लाइट नहीं है तो वो रिफ्लेक्ट नहीं होगी, उसका परावर्तन नहीं होगा। तो सबसे बड़ा रीज़न क्या है इस चीज़ का, लाइट जो है वो एक मीडियम के ऊपर जाती है, एक सरफेस के ऊपर गिरती है, वहाँ से वो टकरा के वापस आ जाती है उसी मीडियम में, समान माध्यम में। तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बोला जाता है बच्चों। अब इसके अंदर हमने कुछ चीज़ें समझनी होती हैं, वो देख लेते हैं वो क्या क्या है। ये देखिए यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से आपकी लाइट आई, ठीक है, किसी भी सोर्स से आई है, बल्ब से हो सकती है, सनरेज से हो सकती है, या कोई और मीडियम हो सकता है लाइट का। यहाँ से लाइट जो है वो गिरी कहाँ पे, ये एक सरफेस था, इस सरफेस के ऊपर लाइट गिरी, तो ये वाली जो लाइन है जो लाइट सोर्स से निकल के आती है, या लाइट सोर्स है आपका, टॉर्च भी हो सकता है, सन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इससे जो रे निकल के आती है, यानी जो लाइन निकल के आती है या जो किरण निकल के आती है, उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इंसिडेंट रे, या फिर हिंदी में उसको क्या बोलते हैं, आपतित किरण। तो जो लाइन हमारी कहाँ से निकल के आती है, सोर्स से, किसी भी लाइट सोर्स से, तो उस लाइन को हम क्या बोल देते हैं? Incident ray. I hope so समझ आ गया होगा अच्छे से। सिमिलर वे में इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक 90 डिग्री एंगल जो है वो ड्रॉप कर देते हैं। इसको क्या बोला जाता है? नॉर्मल बोलते हैं, और हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? अभिलंब बोला जाता है। यहाँ से लाइट आई, इस नॉर्मल के ऊपर आके टच हुई इस सरफेस के ऊपर, और यहाँ से वो क्या है वापस मुड़ गई इसके अंदर। तो उस मुड़ने वाली लाइन को हम क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्टेड रे या फिर परावर्तित किरण। ठीक है, समझ आ गया अच्छे से। क्या हुआ, यहाँ से एक लाइन आई नॉर्मल तक, उसके बाद वो सरफेस से टकराई, उसके बाद उसका रिफ्लेक्शन हो गया, और रिफ्लेक्शन की वजह से वो लाइट जो है उसी मीडियम में, उसी माध्यम में मुड़ गई। तो इस चीज़ को हम क्या कहते हैं? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बोला जाता है। जो लाइन सोर्स से निकली है, मतलब जो भी उसका ऊर्जा का स्रोत था, तो उस लाइन को हम क्या बोलते हैं? इंसिडेंट रे बोलते हैं। और बाद में जो लाइन निकलती है उसको हम क्या बोल देते हैं? रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। इसके अंदर दो चीज़ें और होती हैं, एक होता है ये आई जो बनाती है इंसिडेंट रे, किसके साथ? नॉर्मल के साथ, यानी अभिलंब के साथ। आपतित किरण जो कोण बनाती है उसको हम क्या कहते हैं? एंगल ऑफ इंसिडेंट या फिर आपतन कोण इसको बोला जाता है। और जो दूसरा कोण होता है वो कौन सा है? नॉर्मल यानी अभिलंब जो है किसके साथ बनाती है? रिफ्लेक्टेड रे के साथ, उसको हम क्या कहते हैं? परावर्तन कोण कहते हैं, या फिर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन उसको जो है बोला जाता है। ठीक है, समझ आ गया अच्छे से। बेसिकली क्या होता है रिफ्लेक्शन में, कोई भी एक माध्यम है उसके ऊपर एक लाइट जिस एंगल के ऊपर, देखिए यहाँ से एक एंगल फॉर्म किया यानी कोई भी कोण बना है, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं? आपतन कोण या फिर एंगल ऑफ इंसिडेंट। और जो ये लाइन होती है इस लाइन को क्या बोला जाता है? Incident ray. और जो ये बाद में रिफ्लेक्ट होके जाती है उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे यानी परावर्तित किरण। और ये दोनों चीज़ें क्या होती है हमारी, एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन यानी आपतन कोण और परावर्तन कोण। समझ आ गया अच्छे से? आगे चलते हैं। अब आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं किस तरीके से। ये कुछ लॉज होते हैं रिफ्लेक्शन के यानी परावर्तन के नियम क्या क्या होते हैं। पहला नियम होता है जो एंगल आई होता है, एंगल आई कौन सा होता है? इंसिडेंट एंगल जो होता है यानी आपतन कोण किसके इक्वल होता है? परावर्तन कोण के। Angle of incidence is equal to angle of reflection. Second law क्या होता है? इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल जो वो सब कहाँ लाई करेंगी? सेम प्लेन में, मतलब एक ही साइड होंगी। ये हमारी इंसिडेंट रे है, ये हमारी नॉर्मल, और इसी साइड जो है रिफ्लेक्टेड रे भी होगी। तो इसको हम क्या बोलते हैं? Laws of reflection.
लॉज का मतलब क्या होता है, वो ऐसी चीज़ें जो वेरीफाई हो चुकी हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए हैं उन चीज़ों के ऊपर, और फिर जाके इन नियम को, इन लॉ को जो है हमें दिया गया है। तो ये हमारे दो जो है लॉ रहेंगे, यानी दो नियम रहेंगे किसके, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के। जैसे यहाँ पे एंगल जो है, एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर 40 है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना हो जाएगा हमारा, 40 हो जाएगा। ठीक है, समझ आ गया। अब इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल देखते हैं कि कैसे न्यूमेरिकल जो हमें क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। जैसे आप लोगों से पूछ लिया जाता है, यहाँ पे पूछा आपसे, यहाँ पे देखिए आपसे किस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है। एक सरफेस है, यहाँ पे ये नॉर्मल है, एक लाइट है इंसिडेंट, यानी आपतन किरण जो है आपतित, यहाँ से एक लाइट रिफ्लेक्ट हुई है, यानी एक परावर्तित किरण है। आप लोगों को दिया हुआ है ये वाला एंगल कितना है, 50 डिग्री, 50 डिग्री का जो है ये एंगल है। और आपसे पूछा गया है एंगल आई बताइए, यानी ये वाला एंगल बताइए। कैसे बताएंगे, सोच के देखो, हमें क्या पता है एंगल आई और एंगल are जो है वो बराबर होते हैं। और यहाँ से आप देखिए फिगर के अंदर अच्छे से, ये ऐसा जो एंगल होता है वो कितने डिग्री का एंगल होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है। तो ये जो एंगल बना रहे हैं वो कितना बना रहे हैं, 90 डिग्री का। और 90 डिग्री यानी 90 में से कितना पता है हमें, 50, तो ये बचा हुआ कितना हो जाएगा, 40। आर जो है 40 आ गया। अभी हमने क्या पढ़ा था लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में, angle I is equal to R, तो यहाँ से ये किसके इक्वल हो गया, 40 डिग्री। और हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, आई, तो angle I is equal to angle R is equal to 40 degree, मतलब दोनों बराबर है, आर 40 है तो आई भी कितना होगा, 40। ये आपका प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है एसएससी के अंदर, तो I hope so बहुत अच्छे से समझ आ गया। इस तरीके से हम सारे न्यूमेरिकल्स करते चलेंगे, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लेके कैसे होने वाली हैं चीज़ें। आगे आगे चलते हैं। ये देखिए, ये भी आपका प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। इसके अंदर क्या है, ये आपका नॉर्मल है यानी अभिलंब है 90 डिग्री का। क्या हुआ, आपकी इंसिडेंट रे है जो, मतलब आपतित किरण जो है, इस बार इसी एंगल पे जो है वो इसके अंदर मिरर के ऊपर यानी शाइनी सरफेस के ऊपर आके टकराई है वो, ठीक है। तो ये 0 डिग्री है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी क्या होगा, 0 डिग्री, मतलब यहाँ से आई है और वापस यहीं से चली जाएगी। तो इसके अंदर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, एंगल are किसके इक्वल होगा, एंगल आई कितना है यहाँ पे 0 डिग्री, मतलब 90 डिग्री से वो अब नॉर्मल से कितना एंगल बना रही है, वो उसी के ऊपर है, बिल्कुल कोई एंगल ही नहीं बना रही, 0 है। तो वैसे क्या होता है एंगल आई, देखिए यहाँ से यहाँ तक का, यानी इस अभिलंब से इस आपतित किरण के बीच के एंगल को ही हम एंगल आई बोलते हैं, यानी इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच के एंगल को आई बोलते हैं। बट इस बार क्या हो रहा है, ये जो लाइन थी ये उठ के कहाँ चली गई, इस नॉर्मल के ऊपर ही आ गई। तो मतलब एंगल आई की वैल्यू कितनी आ गई, 0, यानी हमारा आपतित कोण कितना है, 0 डिग्री। तो और हमने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में अभी पढ़ा है I is equal to क्या होता है, आर। तो यहाँ से क्या वैल्यू आ गई आर की, 0 डिग्री। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। I hope so बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आगे चलते हैं, एक पूछा जाता है एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता है, यानी विचलन कोण इसको हम बोलते हैं। इसमें क्या होता है, अभी हमने क्या पढ़ा, ये आपकी इंसिडेंट रे आती है, ये नॉर्मल है, इसके बीच के एंगल को आई बोलते हैं, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाती है, इस एंगल को हम एंगल are बोलते हैं। अब जो ये हमारी रिफ्लेक्टेड रे थी, जानी तो ऐसे चाहिए थी, ऐसे चलते हुए जा रही थी, बट हुआ क्या, यहाँ से चली गई। देखिए ये ऐसे आ रही थी ना, अगर ये सरफेस नहीं आता तो ये ऐसे चलती जाती ना। अब हुआ क्या, इस सरफेस आने की वजह से ये वापस उसी मीडियम में चली गई, उसी माध्यम में चली गई। तो इसकी वजह से क्या हुआ, ये डेविएट होगी अपने पाथ से, यानी विचलन हो गया इसका। क्या हुआ, इसका एक और एग्जाम्पल लेते हैं। आप लोग कहीं कहीं से जा रहे थे और अचानक से क्या हुआ, रास्ता बंद मिला आप लोगों को। ठीक है, आप लोगों को क्या था, जाना यहाँ था, यहाँ पे क्या हो गया, लॉकडाउन लग गया या फिर कोरोना की वजह से केसेस आ गए, तो आप लोग का आगे का रास्ता जो ब्लॉक कर दिया, तो आप लोग क्या करोगे, इस रास्ते से चले जाओगे, यानी आप लोगों ने अपना पाथ जो है वो डेविएट कर लिया। तो इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, ये जो एंगल बनाती है इसके साथ, इसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। मतलब जो ये एक्चुअल में जानी थी, जो एक्चुअल में जानी थी वो उस पाथ से कितना डेविएट होगी, यानी वो कितना विचलन हो गया उसके अंदर, इसको हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन। और इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम डेल्टा से। ये जो सिंबल होता है ये होता है एंगल का, ये होता है डेल्टा। तो इस एंगल ऑफ डेल्टा को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन, यानी विचलन कोण। ठीक है, आगे चलते हैं। आप देखिए यहाँ से हमने क्या देखा, angle I plus angle R plus angle delta कितना होगा, 180 डिग्री। क्यों? Because ये जो है एक ही लाइन के ऊपर, एक स्ट्रेट लाइन के ऊपर जो है ये एंगल तीनों के तीनों परफॉर्म हो रहे हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक है, टोटल एंगल कितना है, टोटल एंगल जो होता है ये वाला, ये होता है 360 डिग्री।
और ये जो इस लाइन पे परफॉर्म होता है इसको कितना कहते हैं हम 180 डिग्री, यानी उसका हाफ होता है। तो यहाँ पे कितना यूज़ हो रहा है, ये angle I plus angle R plus angle delta कितना हो गया 180 डिग्री। अब हमें क्या पता है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन से एंगल आई किसके बराबर होता है, एंगल are के, तो हम उसकी जगह पे भी क्या लिख देंगे आई। तो angle I plus angle I plus angle delta is equal to 180 degree. अब एंगल आई कितनी बार हो गया, दो बार, तो ये हो गया 2 angle I plus angle delta is equal to 180 degree. तो यहाँ से हमारे पास इस एंगल डेल्टा की वैल्यू निकालनी है, तो वो क्या आएगी, इस 180 डिग्री में से हम क्या कर देंगे इसको 180 माइनस 2 ऑफ एंगल आई। ये आप लोगों के पास एक फॉर्मूला रेडी हो गया कि जब भी आप लोगों को एंगल ऑफ डेविएशन निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, हमें एंगल आई पता होना चाहिए, तो उसमें उसका डबल करके हम उसको किस में से माइनस कर देंगे 180 डिग्री में से। ये आप लोगों से डायरेक्ट न्यूमेरिकल जो है एग्जाम में पूछा जाता है कि एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता है। सपोज करो आपको एक एग्जांपल देती हूँ मैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है। देखिए आपको बोला गया कि एंगल जो आई है यानी आपतन का जो कोण है उसकी वैल्यू कितनी दे दी आप लोग को 30 डिग्री, और पूछा गया कि एंगल ऑफ डेविएशन बताइए। क्वेश्चन है if the angle of incidence is 30 degree find the angle of deviation. और अगर मैं हिंदी में बात करूं तो आपतन कोण अगर आप लोगों के लिए 30 डिग्री है तो मुझे बताइए कि विचलन कोण क्या होगा। तो आप लोगों ने सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के लिए हम डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे, delta is equal to 180 minus 2 of incidence angle. तो 180 माइनस 2 एंगल ऑफ इंसिडेंस करेंगे तो 180 माइनस 2 ऑफ इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है हमें 30 डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा 2 3 ज़ा 60, यानी मतलब 180 माइनस 60, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा 120। मतलब 180 में से जब हम 60 को माइनस करेंगे तो एंगल ऑफ डेविएशन यानी विचलन कोण हमारे पास कितना आ जाएगा 120 डिग्री। ये आप लोगों का न्यूमेरिकल इस तरीके के आपसे पूछे जाते हैं। समझ आ गया अच्छे से। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट इसके अंदर अब हम देखना है कि इमेज कितने तरीके की बनती है, यानी प्रतिबिंब जिसको हम बोलते हैं वो कितने तरीके से आप लोगों को देखने को मिलता है। जब रिफ्लेक्टेड रे होती है जो आपकी, वो या तो मिलती है किसी सरफेस पे या फिर मिलती हुई आपको अपीयर होती है यानी प्रतीत होती है। ऐसा नहीं है कि एक्चुअल में वो मिल रही है। तो उसके बेसिस पे आपकी जो इमेजेज होती हैं वो दो तरीके की होती हैं, एक तो रियल होती है, एक वर्चुअल होती हैं। रियल यानी वास्तविक और वर्चुअल यानी आभासी। वास्तविक में आपको मिलती हुई दिखती हैं, जैसे यहाँ से आई और ये दिखी आपको मिलती हुई, ठीक है। यहाँ से बहुत सारे रिफ्लेक्टेड रेज आएंगे। और दूसरा केस क्या हो सकता है, आपको दिखे ही ना कि रिफ्लेक्टेड रे गई कहाँ पे है, वो सिर्फ आपको मिलती हुई लग रही है कि हाँ ऐसा मिल रहे हैं, तो उस केस को हम क्या कहते हैं, वर्चुअल, यानी आभासी। आपको आभास होता है बट वो एक्चुअल में ऐसी होती नहीं है, ठीक है। आगे चलते हैं कि कैसे कैसे ये चीज़ें होने वाली हैं, टेंशन ना लें आप। अब इसके अंदर हमें जो पढ़ना है वो मिरर का कंसेप्ट पढ़ना है। जैसे आप लोग के घरों में मिरर होता है, कितने तरीके के मिरर होते हैं, कैसे कैसे काम करते हैं, वो सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं बहुत डिटेल के अंदर। देखिए मिरर जो दर्पण होता है, यानी कि उसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, यानी दो तरीके के आपको देखने को मिलते हैं। एक होते हैं प्लेन मिरर, दूसरे होते हैं स्फेरिकल मिरर। प्लेन मिरर कौन से होते हैं? समतल, जो आप लोग के घरों में लगे होते हैं वॉश बेसिन के सामने या फिर ड्रेसिंग टेबल के अंदर जो लगे होते हैं, वो सारे के सारे कौन से होते हैं आपके? प्लेन मिरर होते हैं। और स्फेरिकल मिरर कौन से होते हैं? गोलीय। और ये आगे फर्दर दो तरीके के होते हैं, कन्वेक्स और कनकेव। कन्वेक्स होता है उत्तल और कनकेव कौन से होते हैं? अवतल दर्पण। आप लोगों ने देखा होगा जो आपकी कार के जो मिरर लगे होते हैं वो किस तरीके के होते हैं, वो स्फेरिकल मिरर्स होते हैं उसके अंदर से। तो आप लोगों को समझ आ गया प्लेन मिरर का एग्जाम्पल कौन सा हो गया, यानी स्ट्रेट जो आप लोगों को देखने को मिलते हैं, और स्फेरिकल जो आप लोगों को स्फेयर की फॉर्मेट में देखने को मिलते हैं, कॉन्केव और कन्वेक्स की फॉर्मेट में देखने को मिलते हैं। कन्वेक्स क्या हो गया? उत्तल दर्पण, और कनकेव क्या हो गया? अवतल दर्पण। अब देखते हैं कि प्लेन मिरर जो होता है हमारा घरों में, उसके ऊपर इमेज कैसे बनती है, कैसे हमें चीज़ें दिखाई देती हैं, ठीक है। ये देखिए image formation by plane mirror, यानी समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। इसमें क्या होता है, यहाँ देखिए ये आपका प्लेन मिरर है, सपोज करो ये इसके सामने आप खड़े हो, ठीक है, ये आपकी हाइट है, आपकी जो हेड है उसको ए पॉइंट दे दिया और जो आपके पैर हैं, फुट हैं, उनको बी पॉइंट दे दिया, मतलब आपकी टोटल लेंथ है ए बी, और आप ऐसे मिरर के सामने खड़े हो बिल्कुल, या फिर कोई और ऑब्जेक्ट मान लो, ए बी कोई ऑब्जेक्ट है यानी कोई और चीज़ है, ठीक है, उसके सामने आप बिल्कुल खड़े हो। एक सेकेंड, आप लोग ऐसे मिरर के सामने खड़े हो बिल्कुल, यहाँ से यहाँ ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। क्या हुआ, यहाँ से लाइट आएगी, लाइट आई और यहाँ इस मिरर के साथ टकराएगी, यहाँ से गई। अब क्या होगा, ये ही जो होता है आपका एंगल ऑफ नॉर्मल होता है, तो क्या होगा, ये यहाँ से टकरा के यहाँ चली जाएगी और इस केस में ये टकरा के यहाँ चली जाएगी। दूसरी लाइट कहाँ से आई, सपोज करो यहाँ से आई, वो टकरा के यहाँ से चली गई। देखो एक बार दोबारा ध्यान से देखिए, लाइट तो यहाँ से आपके पास सपोज करो कोई बल्ब है घर के सामने और ये आपका मिरर है, ठीक है, यहाँ से लाइट आई, यहाँ से आके कहाँ टकरा जाएगी, ऐसे, एक सेकेंड, ये देखिए एंगल ऑफ इंसिडेंस मैंने क्या बोला था, एंगल ऑफ are के इक्वल होगा, यानी जितना आपतन कोण होगा, जिस एंगल पे लाइट आएगी उसी एंगल पे मुड़ जाएगी। यहाँ से आई, यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, 0, यहीं से वापस मुड़ जाएगी। सेम केस, यहाँ से लाइट आई और वापस कहाँ मुड़ जाएगी, इसी प्लेन में। आगे समझ, अब एक लाइट ऐसे आई, यहाँ आपकी लाइट थी, यहाँ से एक लाइट का जो लाइन है, एक रे जो है, किरण जो है वो यहाँ से आई इस एंगल पे, और इस एंगल से वो यहाँ से मुड़ जाएगी। एक लाइट जो है वो यहाँ से आई, यहाँ से आके और वो कहाँ मुड़ गई, यहाँ पे। ठीक है, रिफ्लेक्शन हो गया। अब हमें यहाँ कोई इमेज तो दिख नहीं रही है, ना ये रे मिल रही है ना ये मिल रही है, हमें कहाँ से चीज़ें मिलेंगी। हम इसको पीछे बढ़ा के देखते होते हैं, पीछे जो होता है हमारा पॉलिश सरफेस होता है ना, तो ये हमें ऐसे ऐसे मिला के देखते हैं। जब इन सारी रेज को मिलाया गया, जो भी रिफ्लेक्ट हुई थी, जो भी परावर्तित हुई थी, तो यहाँ पे हमें एक इमेज मिली ए डैश बी डैश, यानी ये एक्चुअल में मिली नहीं है पर हमें मिलती हुई प्रतीत होती हैं। इसके अंदर जो इमेज बनती है वो इरेक्ट बनती है, यानी सीधी बनती है। जैसे आप थे देखा होगा ना मिरर में, सेम वे में आपको आगे चीज़ दिखती है। और इसके अंदर जो इमेज बनती है वो वर्चुअल बनती है, यानी एक्चुअल इमेज नहीं बनती है। प्लेन मिरर के अंदर आभासी बनती है, आप लोग को वो दिखती हुई मिलती हुई प्रतीत होती है, आपको दिखता है, बट एक्चुअल में उसके पीछे जो होता है वो पार्श्व परावर्तन होता है, उसको हम बोलते हैं। और ये सेम साइज़ की होती है, जितना साइज़ आप लोगों का होता है उसी हिसाब से आपको मिरर में दिखती है इमेज। यानी ये जो x था और जितनी दूरी पे ये बनती है, जितना दूर आप मिरर से खड़े हो गए उतना ही दूर आपसे इमेज बनेगी। तो x is equal to y, ये वाली जो डिस्टेंस है, ये देखिए, ये यहाँ से यहाँ तक की, ये है मिरर से लेके आपके खड़े होने के डिस्टेंस, और ये है जो आप लोगों को मिरर में दिखाई देता है, ये यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस। तो ये x is equal to y होता है। ठीक है, ये लिटरली इन्वर्टेड होती है आप लोग को जो दिखाई देती है, यानी ये सीधी होगी, वर्चुअल होगी, सेम साइज की होगी, और ये डिस्टेंस जो है वो इक्वल होगा। यानी होता क्या है, आप लोग मिरर के सामने खड़े हो, यहाँ से एक लाइट आई यहीं से वापस चली गई, यहाँ से एक लाइट आई यहीं से वापस चली गई, यहाँ से एक लाइट आई यहाँ से आके वो रिफ्लेक्ट हो गई, यहाँ से एक लाइट आई वो आके यहाँ से रिफ्लेक्ट हो गई। और जब हमने इसको पीछे बढ़ा के देखा ऐसे सारी लाइट्स को, यानी सारी रेज को, तो वो यहाँ पे हमें मिलती हुई प्रतीत होती हैं। तो इस यहाँ पे हमारी क्या बन गई, इमेज बन गई, यानी उसका प्रतिबिंब बन गया। इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, image formation by plane mirror. समझ आ गया अच्छे से? आगे चलते हैं। एक और चीज़ आप लोग देखते होगे ना, मिरर में आपकी जो लेफ्ट चीज़ है वो राइट में दिखती है और राइट चीज़ जो है वो लेफ्ट में दिखती है। वो किस वजह से होता है, उसको हम कहते हैं लिटरली इन्वर्टेड।
उस कंसेप्ट को हम क्या बोलते हैं, लिटरली इन्वर्टेड। इसका मतलब क्या होता है, जो भी आपका लेफ्ट जो होता है वो कहाँ शो हो जाता है, राइट में। ऐसा क्यों होता है, आप यहाँ खड़े हो, यहाँ आपका लेफ्ट है, यहाँ आपका राइट है, बट जब इसको हम मोड़ के देखते हैं, ये इधर से मिरर की तरफ देखा जाता है तो इसका लेफ्ट यहाँ हो जाता है, इसका राइट यहाँ पे हो जाता है। तो ये लिटरली इन्वर्टेड हो जाती है। आप लोगों के लिए देखा होगा, फेस जो है आप लोगों को मिरर में आपकी राइट वाली चीज़ लेफ्ट में दिखती है, because वो आपके सामने है तो उसका फेस आपकी तरफ हो जाता है, उसका राइट और लेफ्ट जो है वो आपके राइट लेफ्ट से चेंज हो जाता है। यानी दाईं चीज़ जो है वो बाएं में दिखती है और बाएं चीज़ जो है वो दाएं तरफ दिखती है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब बात करते हैं स्फेरिकल मिरर्स की। स्फेरिकल मिरर में क्या होता है, ये देखिए, यहाँ पे एक सरफेस ये है आपका, ये एक ये स्फेयर है कंप्लीट, उसमें से एक ये वाला हिस्सा ले लिया और एक इधर वाला हिस्सा ले लिया। इस वाले मिरर में यानी इस वाले दर्पण में क्या है, इसके बाहर की सतह जो है पॉलिश है, इस पर पेंट कर रखा है, और इस वाले मिरर में क्या है, इसकी अंदर वाली सरफेस को जो है वो पेंट कर रखा है। तो ये इस तरीके से आपका दो स्फेरिकल सरफेस मिरर आपको देखने को मिलते हैं। एक होता है कॉन्केव और एक होता है कन्वेक्स। मतलब जिसकी जो बाहर की जो सतह है वो आप लोगों को पॉलिश्ड मिलती है, वो होता है कॉन्केव, और जिसकी अंदर की सतह जो है यानी सरफेस जो वो आप लोगों को पॉलिश देखने को मिलता है, वो कौन सा होता है, कन्वेक्स। इसको दूसरा तरीका मैं याद करने का बताती हूँ। इसका जो सरफेस होता है जिससे ये रिफ्लेक्ट होगी, लाइट आई इस वाले सरफेस से रिफ्लेक्ट होगी ना, क्योंकि इधर तो पेंट है। तो केव का मतलब क्या होता है, गुफा, गुफा मतलब अंदर, तो जिसका अंदर की तरफ का हिस्सा जो है वो रिफ्लेक्टिंग होगा वो कौन सा मिरर हो जाएगा, कॉन्केव। I hope so अब याद रहेगा हमेशा, केव मतलब गुफा, गुफा मतलब अंदर, अंदर की तरफ का हिस्सा जिसका रिफ्लेक्ट करता है वो कौन सा मिरर हो गया, कॉन्केव मिरर होगा। और दूसरा ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा फिर जिसका बाहर, कन्वेक्स मतलब जिसका बाहर का हिस्सा जो है वो रिफ्लेक्ट करता है यानी परावर्तक होता है। ठीक है, और ये इन दोनों का सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है। इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस के सामने होता है, इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है रिफ्लेक्टिंग सरफेस से दूर होता है। ठीक है, एक अंदर एक बाहर। इस तरीके से याद करना है कनकेव क्या होता है और कन्वेक्स क्या होता है। आगे हम पढ़ने वाले हैं कि इनके यूसेस क्या क्या हैं आने वाली क्लासेस के अंदर। अब एक और चीज़ देखिए, कनकेव के अंदर क्या होता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो होता है हमारा, ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, मैंने क्या बोला, जो ये हमारा परावर्तक सरफेस है यानी परावर्तक सतह है वो कहाँ होनी चाहिए, सेंटर ऑफ कर्वेचर के टुवर्ड्स होनी चाहिए, उसके साथ में होनी चाहिए, और इसमें कहाँ होनी चाहिए, अवे होनी चाहिए, इससे दूर होनी चाहिए। समझ आ गया? आगे चलते हैं।
आप देखिए ये दो तरीके के एग्जाम्पल आप लोगों के सामने। ये मिरर है कौन सा, अभी अभी हमने पढ़ा था कॉनकेव, यानी इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन सा है, केव मतलब गुफा, अंदर वाला है, बाहर की तरफ पॉलिश है। समझ आ गया। ये है कनकेव। यहाँ क्या हुआ, लाइट्स आई, ये क्या करता है, इस जो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है यहाँ सारी लाइट्स को इकट्ठा कर लेता है। इस नेचर को हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग, मतलब सब अभिसारी इसको हिंदी में बोलते हैं, यानी जो भी आया सबको एक जगह इकट्ठा करके रख दिया, उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग या फिर अभिसारी। अब इस चीज़ का यूज़ कहाँ पे होता है, सोलर कुकर, सोलर ओवन्स देखे होंगे, या फिर सोलर जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं चीज़ें वो देखी होंगी। उस केस में क्या होता है, हमें फोकस चाहिए होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए या फिर कुछ भी करने के लिए। तो उस केस में जो है हम इसको क्या यूज़ करते हैं, सोलर ओवन्स के अंदर कॉन्केव लेंस का जो है यूज़ किया जाता है, सॉरी कॉन्केव मिरर का जो है वो यूज़ किया जाता है। दूसरा कहाँ पे यूज़ होती है, देखो हेडलाइट होती है गाड़ी की, आप लोगों को क्या चाहिए होता है, फोकस चाहिए होता है। उस फोकस को क्रिएट करने के लिए हम कौन सा मिरर यूज़ कर सकते हैं, कॉन्केव, because वहाँ पे सारी की सारी जो लाइट वो कहाँ फोकस होकर हमें मिलती हैं, एक सेंटर ऑफ कर्वेचर पॉइंट पे, यानी सी के ऊपर। दूसरा कहाँ यूज़ होता है इसका, टॉर्च के अंदर। आप लोगों ने टॉर्च में देखा होगा, जहाँ जहाँ उसकी लाइट जाती है सीधा सिर्फ आप लोग को फोकस करके एक ही जगह पे देखने को मिलता है, नीचे नहीं देखने को मिलता है, थोड़ा बहुत दिख जाता है, बट एक्चुअल फोकस जो होता है वो एक ही डायरेक्शन में होता है। तो उस केस के लिए भी हमें कौन सा मिरर यूज होता है, कॉन्केव मिरर यूज करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम कन्वेक्स मिरर की। कन्वेक्स मिरर में क्या बताया था, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर यहाँ पे होता है, ये इसकी पॉलिश्ड सरफेस होती है, इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन सा होता है, बाहर का। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे लाइट आई, इसने क्या कर दिया, इन सबको बिखेर दिया। इस बिखेरने को क्या कहते हैं हम, डाइवर्जिंग, यानी अपसारी इसका नेचर होता है। अब इसकी ज़रूरत हमें कहाँ पे पड़ेगी, because इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर तो यहाँ है, एक्चुअल में हमें ये मिलती हुई यहाँ दिखती हैं, पर ये देखिए यहाँ है इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसके पास जाना है इन लाइट्स को, बट यहाँ तो सरफेस आ गया, तो ये ऐसे मिलती हुई दिखती हैं बट एक्चुअल में नहीं होती हैं, ठीक है। इसकी वजह से ये सारी लाइट जो है ऐसे बिखेर दी जाती हैं, ऐसे बिखर जाती हैं। तो इस बिखेरने को हम क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग, और हिंदी में इसको बोलते हैं अपसारी, यानी अब सारी की सारी जो इसने बिखरा दी हैं, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल क्या होता है, स्ट्रीट लैंप्स जो होते हैं, गलियों में देखा होगा जो ये लगी होती हैं लाइटें, वो कैसी होती हैं, एक जगह लगा दी, सारी गली में आप लोगों को रोशनी चाहिए, लाइट चाहिए, तो उसको क्या करना चाहिए, वो लाइट जो है वो बिखेरनी चाहिए। अगर वहाँ टॉर्च की तरह एक लाइट लगा दे तो वो सीधा जो है वो लाइट देगी, पर उसका फ़ायदा नहीं है, हमें तो सारी गली का जो है व्यू देखना है। तो उसके लिए किस तरीके की लाइट जो है वो यूज़ होती है, स्ट्रीट लैंप के अंदर कॉन्वेक्स लेंस, सॉरी कॉन्वेक्स मिरर का जो है हम यूज़ करते हैं। I hope so आप लोगों को बहुत अच्छे से चीज़ें समझ आई होंगी।
देखो बच्चों, एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम अच्छे से, हमने क्या क्या पढ़ा है अभी तक। सबसे पहले हमने पढ़ा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है, यानी परावर्तन क्या होता है लाइट का। यहाँ पे आती है एक सरफेस के ऊपर, ये आपका शाइनी सरफेस होता है, यहाँ से पेंट वगैरह होता है, पॉलिश्ड होता है। यहाँ आई कोई भी लाइट सोर्स से एक लाइट निकली, सपोज करो सन से आई है, ये इस सरफेस के ऊपर 90 डिग्री एंगल पे टकरा के वापस उसी मीडियम में मुड़ जाएगी। इसको क्या कहते हैं हम, ये इंसिडेंट रे होती है हमारी, ये रिफ्लेक्टेड रे होती है, और जो ये एंगल बनाती है इसको एंगल ऑफ आई बोलते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसको बोलते हैं हम आर, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बोला जाता है। और इसके अंदर ये इंसिडेंट रे होती है, ये रिफ्लेक्टेड रे होती है। और उसके बाद हमने पढ़ा था कि सेम मीडियम के अंदर जो रिफ्लेक्शन है वो परफॉर्म होता है। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़े थे। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में क्या था, एंगल आई जो है वो एंगल are के बराबर होना चाहिए। उसके बाद पढ़ा था जो हमारी ये इंसिडेंट रे होती है, जो ये नॉर्मल होता है यानी अभिलंब जो होता है, और जो ये रिफ्लेक्टेड रे होती है, ये सारे के सारे क्या होने चाहिए, सेम प्लेन के अंदर होने चाहिए, यानी सेम माध्यम में होने चाहिए। उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, इमेज कितने तरीके की होती हैं, रियल होती हैं और एक होती है वर्चुअल। रियल मतलब वास्तविक, वर्चुअल मतलब हमने पढ़ा था आभासी। रियल में क्या था, हमें चीज़ें मिलती हुई दिखती हैं एक्चुअल में, और वर्चुअल में क्या होता है, वो मिलती हुई दिखती हैं, अपीयर होती हैं, दिखती नहीं है, वो हमें अपीयर होती है, प्रतीत होता है कि वो मिल रही है जबकि वो नहीं मिलती होती, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा मिरर। मिरर दो तरीके के होते हैं, प्लेन मिरर यानी समतल मिरर जो हम लोगों का घरों में यूज़ होता है, दूसरे थे स्फेरिकल मिरर यानी गोलदार जो थे। और इसके अंदर फर्दर स्फेरिकल दो तरीके के थे, कन्वेक्स और कनकेव। मैंने बताया इनका कहाँ कहाँ यूज़ होता है, डाइवर्जिंग कन्वर्जिंग नेचर। और प्लेन मिरर के अंदर इमेज कैसे बनती है, अब आने वाले क्लासेस में हम पढ़ेंगे कि स्फेरिकल मिरर में इमेजेस कैसे बनती है, कैसे इनका यूज़ होता है, और इससे और बाकी किस तरीके के क्वेश्चन जो है आप लोगों को देखने को मिलते हैं। बहुत अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की है स्टूडेंट। अगर फिर भी आप लोगों को कोई डाउट रहता है ज़रूर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, मैं नेक्स्ट क्लास में उस चीज़ को दूर करने की कोशिश करूँगी। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।